नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Rashmi Ke Anubhav में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए ये एक बहुत ही सुंदर सा डिजाइन लेके आई हूँ। ये देखिए, ये आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई से कर सकते हैं, स्वेटर में, कार्डिगन में, हाफ स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में। ये इसकी सीधी तरफ से उल्टी तरफ से ये ऐसा दिखाई देता है। इसको बनाने के लिए हमको 18 के मल्टीपल में फंदे चाहिए होते हैं और प्लस फाइव प्लस टू, ये अट्ठारह फंदे अट्ठारह फंदे, जो प्लस फाइव है ये यहाँ इसे यहाँ इसमें आते हैं और टू फंदे एज स्टिच का एक इधर एक इधर होता है। चलिए सिखाती हूँ आपको ये डिजाइन कैसे बनाया जाता है। फ्रेंड्स, इस डिजाइन को बनाने के लिए मैं मैंने छोटी सी पट्टी बना के तैयार कर ली है, जिसमें मेरे पच्चीस फंदे हैं। इससे केवल एक ही केबल बनेगा। आपको दिखाती हूँ इसे कैसे बनाया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, हम पहली सिलाई सीधी तरफ से स्टार्ट करेंगे। ये लाइन जो है ये सीधी तरफ से होती है। हम एक फंदा एज स्टिच का लेंगे, आप बुने या उतारें ये आपकी अपनी इच्छा है। धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा हमारा एज स्टिच का है, ये फंदा हमने उल्टा, ये भी हम इसे भी एज स्टिच ही मानते हैं। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे। ये हमारी बेस लाइन है। इस लाइन के अलावा ये दो लाइनें होंगी बेस लाइन है, ये हमारी आगे कहीं भी नहीं यूज होंगी। एक दो तीन, बस एक ही बार ये वाली और इसके बाद वाली लाइन एक ही बार हमारी बनाई जाएगी। धागा अपनी तरफ करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच। धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच। फिर धागे अपनी तरफ करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच। ये दो एज स्टिच को छोड़ के यही अट्ठारह फंदे आपको पूरी सिलाई में रिपीट करने। इन दो एज स्टिच को छोड़ के आपके जितने फंदे हैं आप पूरी लाइन में पांच उल्टे पांच सीधे पांच उल्टे तीन फंदे सीधे, इसी तरीके से आप पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है। लास्ट में आपको पांच फंदे बचेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एज स्टिच का, दूसरा एज स्टिच हम सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। इस तरीके से हमारी पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। फ्रेंड्स, हमारी सेकंड डिजाइन उल्टी है तरफ से है, सेकंड सिलाई। देखिए, पहला फंदा हम एज स्टिच उल्टा ही उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, जो उधर से उल्टे हैं इधर से सीधे हो जाएंगे, जो उधर से सीधे हैं इधर से उल्टे हो जाएंगे। धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा अपनी तरफ करेंगे, ये हमारी सेकंड रो है, ये बेस रो है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये रो हमारी आगे कहीं नहीं होगी। फिर पांच सीधे, धागा पीछे करके एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ पर से ये अट्ठारह फंदे हमको पूरी सिलाई में रिपीट करने हैं, चाहे आपके कितने भी फंदे हैं। हमने क्या करना है, एक एज स्टिच उल्टा, एक सीधा, उसके बाद तीन फंदे उल्टे, फिर पांच सीधे, फिर पांच उल्टे, फिर पांच सीधे। ये अट्ठारह फंदे ही हम पूरी लाइन में कंप्लीट करेंगे। बाद में आपको पांच फंदे मिलेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन उल्टे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। इस तरीके से हमारी दूसरी सिलाई भी कंप्लीट हो गई है। फ्रेंड्स, अब हमारी तीसरी सिलाई आ गई है। ये जो तीसरी सिलाई है दो बेस के बनानी है जो आगे नहीं आएंगे, तो इसको हम पहली सिलाई मानेंगे। हमारी पहली सिलाई स्टार्ट हो गई है, समझ लीजिए। वो दो बेस रो थी हमारी। पहला फंदा एज स्टिच हम सीधा उतारेंगे, दूसरा फंदा हम अपनी तरफ को करके उल्टा एज स्टिच उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब एक, दो, तीन जो ये फंदे हैं, इन तीन फंदों में हम डिजाइन बनाएंगे। हम तीसरे फंदे को, जो ये तीसरा फंदा है, इसको यहाँ से ड्रॉप कर देंगे। उसके बाद पहले हम ये एक फंदा बुनेंगे। अब इन फंदों के हमने तीन बनाने हैं। दूसरा फंदा हम ऐसे डाल बनाएंगे, तीसरा फंदा हम ऐसे बनाएंगे। इस तरीके से हम डिजाइन बनाएंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। धागा पीछे करेंगे। अब ये सीधा और ये उल्टे फंदे का हम डिजाइन करेंगे, इनको ट्विस्ट करेंगे। सीधा फंदा यहाँ आ जाएगा और उल्टा फंदा यहाँ आ जाएगा। तो इसको क्या करेंगे हम दोनों इनको पहले इसमें डालेंगे, इस सिलाई से पीछे का फंदा हम इसमें करेंगे और इस फंदे को आगे करेंगे। सीधे फंदे को हम सीधा ही बुनेंगे।
उल्टे फंदे को हम धागा अपनी तरफ़ करके उल्टा बुनेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ध्यान से देखिएगा, एक, दो, तीन, चार, इन चार उल सीधों के बाद जो ये पहला उल्टा है, इस फंदे को हमने सबसे आगे लाना है। तो हम इसको पीछे से लेंगे, एक, दो, तीन, चार छोड़ करके, ये देखिए पांचवा फंदा हम पीछे का ये ऐसे लेंगे और इन फंदों के आगे कर देंगे। इन फंदों को ऐसे निकाल के इसी सिलाई में डाल देंगे इस तरीके से, और सबसे पहले इस फंदे को इसमें डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें डाल के पहले फंदे को हम उल्टा ही बुनेंगे, उल्टा फंदा उल्टा ही बुना जाएगा। इस तरीके से हमने उल्टा बुन लिया। अब धागा पीछे करेंगे, इन चार फंदों को हम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। देखिए फ्रेंड्स, इस इन दो एज स्टिच को छोड़ करके यहाँ से यहाँ तक का यही अट्ठारह फंदे हमको पूरी सिलाई में कवर करने हैं। लास्ट में आपके पास ये पांच फंदे बच जाएंगे। धागा पीछे करेंगे, ये तीन फंदों में हम डिजाइन बनाएंगे। इस फंदे को लास्ट फर्स्ट सेकंड थर्ड फंदे को लेंगे और इन दोनों के बीच से हम इसको ड्रॉप कर देंगे इस तरीके से। अब इन दो फंदों के हम तीन फंदे बनाएंगे, एक, दूसरा इसके ऊपर डालेंगे, तीसरा हम फिर से ऐसे बुनेंगे। फिर हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे एज स्टिच का, एक फंदा सीधा बुनेंगे। इस तरीके से हमारी बुनाई की तीसरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब बुनाई की चौथी सिलाई, देखिए फ्रेंड्स, हमको जो फंदा जैसा दिख रहा है हमको वैसा ही बुनना है। चौथी सिलाई में जो फंदा जैसा दिख रहा है उल्टे के ऊपर उल्टा, सीधे को सीधा बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, तीसरी सिलाई है हमारी और ये सीधी तरफ से है। इसमें हम पहला फंदा एज स्टिच ऐसे ही ले लेंगे, दूसरा फंदा हम एज स्टिच का उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे। ये जो डिजाइन बना है इसमें तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदे सीधे। धागा अपनी तरफ करेंगे। ये चार फंदे उल्टे हैं, इनमें से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे बुन दिए। धागा पीछे करेंगे। अब ये सीधा फंदा यहाँ पे और उल्टा फंदा यहाँ करके ट्विस्ट करना हमने, यानी कि हमको ये जो सीधा फंदा है इसको इधर की तरफ को लाना है, हमने इधर की तरफ को लाना है, इधर की तरफ को। तो हम क्या करेंगे, इसको दोनों फंदे इसमें लेंगे, पीछे से इस सिलाई से पीछे से पीछे का फंदा पहले लेंगे और ये फंदे को हम सबसे आगे करेंगे और पहले इस फंदे को सीधा बुनेंगे।
धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा, जो हमने ट्विस्ट किया था। इसके बाद एक फंदा हमको और उल्टा बुनना है, दो फंदे उल्टे। धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को ये उल्टा है और ये सीधा, इस फंदे को भी हमने इधर को ट्विस्ट करना है, इधर की तरफ़ को। तो हम क्या, जैसा भी करा था वैसा ही हम फिर करेंगे, इस फंदे को आगे करेंगे, पीछे करेंगे, इस फंदे को आगे करेंगे, आगे करके हमने इसको सीधा बुनना है, आगे करके हमने इसको सीधा बुनना है। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा, जो हम लाए थे उस फंदे को हम उल्टा बुनेंगे। अब एक दो तीन सीधे बचे हैं, इसके बाद चौथा जो उल्टा है इसको हमने सबसे आगे लाना है, हम पीछे से लेंगे इसको और इन फंदों को हम इस सिलाई में ले लेंगे, एक दो और तीन, तीन फंदे। इस फंदे को हमने सबसे आगे कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड, अब एक हमने ट्विस्ट किया था जो सीधा फंदा था, फिर उल्टा था, अब ये फंदे को भी हम उल्टे फंदे को उल्टा ही बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, इन तीन फंदों को सीधा बुनेंगे, एक सॉरी एक दो तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन। एज स्टिच, ये दो एज स्टिच को छोड़ के यही अट्ठारह फंदे अपने पूरी सिलाई में कंप्लीट करने हैं। लास्ट में आपको पांच फंदे बचेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा एज स्टिच और एक फंदा लास्ट का सीधा एज स्टिच। इस तरीके से हमारी बुनाई की तीसरी रो पूरी हो गई है। वैसे पांचवी है लेकिन दो बेस लाइन थी इसलिए इसको तीसरी मानेंगे। बुनाई की चौथी सिलाई आपको जो फंदा जैसा दिख रहा है उसको वैसा बुनेंगे। फ्रेंड्स अब हमारी बुनाई की पांचवी रो, पहला फंदा एज स्टिच हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दूसरा एज स्टिच उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। ये एक दो तीन फंदे में हम डिजाइन बनाएंगे। हम तीसरा फंदा ऐसे लेकर के इसके आगे से ड्रॉप करेंगे।
हम तीसरे फंदे दो के ऊपर से ड्रॉप करेंगे। अब इन दो फंदों में हम तीन फंदे बनाएँगे। एक एक जाली डालेंगे, एक फिर बुनेंगे। इस तरीके से हम तीन फंदे का तीन फंदे बनाएँगे। तीन फंदों के हम वो बनाएँगे डिजाइन। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, ये उल्टे फंदे धीरे धीरे कम होते जाएँगे। धागा पीछे करेंगे, ये जो सीधा फंदा और ये उल्टा है, इनको हम ट्विस्ट करेंगे। इस फंदे को हम इधर की तरफ को लाएँगे, तो इस फंदे को हमने यहाँ और इस फंदे को यहाँ लाना है। तो हम इन दोनों फंदों को इसमें डालेंगे, पीछे से इस फंदे को इसमें लेंगे और इस फंदे को सबसे आगे कर देंगे। इस तरीके से हम आगे डाल देंगे। अब पहले हम सीधा फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, उल्टे फंदे को हम धागा अपनी तरफ करके उल्टा ही बुनेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा हमको और बुनना पड़ेगा। अब फिर हम धागा पीछे करेंगे, ये जो सीधा फंदा है और ये उल्टा है, इसको भी इसी तरीके से ट्विस्ट करना है। इस फंदे को आगे लाना है सीधे को और उल्टे को पीछे। तो हम इसको दोनों को इसमें डालेंगे, इस सिलाई से पीछे वाला फंदा है इसमें लेंगे, आगे वाले पीछे वाले फंदे को हम ऐसे करके आगे डालेंगे। और सबसे पहले हम आगे वाला फंदा बुनेंगे सीधा। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, जो उल्टा था उसे उल्टा बुनेंगे। अब एक फंदा यहाँ पे हमने और उल्टा बुनना है, इस तरीके से दो फंदे हमारे उल्टे हो जाएँगे। धागा पीछे करेंगे। अब इस सीधे फंदे को और इसको भी हमने ऐसे ही ट्विस्ट करना है, इसको इसकी जगह पे सीधा, सीधे की जगह पे उल्टा लाना है। इस तरीके से हम इसको भी ट्विस्ट कर लेंगे। अब पहले हम सीधा फंदा बुनेंगे। अब उल्ट धागा अपनी तरफ करेंगे, उल्टे फंदे को हम उल्टा ही बुनेंगे। अब ये दो, एक और दो जो सीधे हैं, इसके बाद का जो तीसरा है, इस फंदे को हमने सबसे आगे लाना है। तो हम पीछे से लेंगे इसको, इसको हम ऐसे पीछे से लेंगे, इन फंदों को निकाल के इसमें डालेंगे, इस फंदे को सबसे आगे करेंगे और इसको हमने उल्टा बुनना है, क्योंकि क्योंकि जो उल्टा था उसे उल्टा ही बुनेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे।
ये दो एज स्टिच को छोड़ करके यही अट्ठारह फंदे आपको पूरी सिलाई में रिपीट करने हैं। लास्ट में आपके पास पाँच फंदे बचेंगे, धागा पीछे करेंगे, इन तीन फंदों में हम डिजाइन बनाएँगे। ये तीसरा फंदा हम इन दोनों के बीच में से ड्रॉप कर देंगे के आगे से। अब एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, दूसरा फंदा हम जाली करके बनाएँगे और तीसरा फंदा भी हम सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, लास्ट में दो फंदे पड़ेंगे, बचेंगे एक एज स्टिच उल्टा और एक एज स्टिच सीधा। बुनाई की छठी सिलाई हम जो फंदा जैसा है उसको वैसा ही बुनेंगे। फ्रेंड सेवन थ्रो, एक फंदा एज स्टिच, दूसरा एज स्टिच उल्टा। इस तरीके से हमने दो एज स्टिच बनाए। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे। ये जो तीन फंदे की डिजाइन है इसको तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे फंदे हैं जिसमें से हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे। इस उल्टे फंदे को और इस सीधे फंदे को हमने ट्विस्ट करना है। धागा पीछे करेंगे, ये देखिए दो फंदे हैं, इसमें हम पीछे से लेंगे, इसको लेंगे, इस फंदे को हम आगे डालेंगे इस तरीके से, और पहले सीधा फंदा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, उल्टा जो हमने ट्विस्ट किया था इसको हम उल्टा बुनेंगे। इसको हम उल्टा बुनेंगे, एक उल्टा फंदा हम और बुनेंगे। इस तरीके से दो उल्टे हो गए। धागा पीछे करेंगे, ये सीधा फंदा और इस उल्टे को भी हमने ट्विस्ट करना है। हमने वैसे ही ट्विस्ट करना है जैसे हमने पहले किया था। इसको आगे डालेंगे, पहले सीधा फंदा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा जो उल्टा हम लाए थे। अब एक फंदा इसमें से हम उल्टा और बुनेंगे। इस तरीके से दो उल्टे हो गए। धागा पीछे करेंगे, इस सीधे को और इस उल्टे को भी हमने वैसे ही ट्विस्ट करना है। पहले हम सीधा फंदा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, उल्टा फंदा हम उल्टा बुनेंगे। अब यहाँ पे हमने एक फंदा उल्टा और बुनना है, फिर धागा पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा, इसको भी हमने ट्विस्ट करना है। ये देखिए पहले हमने सीधा फंदा बुनेंगे, उल्टा फंदा हम उल्टा ही बुनेंगे जो हमने ट्विस्ट किया था। अब यहाँ पे ये सीधा और इस उल्टे को भी हमने ट्विस्ट करना है। पीछे से हम पहले इस फंदे को लेंगे, इसको निकाल के हम इसी में डालेंगे और ये पहले ये फंदा लेके हम इसको उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, ये फंदा सीधा बुनेंगे।
अब एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। यहाँ से ये दो एज स्टिच को छोड़ के यही अट्ठारह फंदे आपने पूरी सिलाई में बार बार रिपीट करने हैं। लास्ट में आपको पाँच फंदे बचेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, एक एज उल्टा और एक एज स्टिच सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। बुनाई की आठवीं सिलाई आपको जो फंदा जैसा दिख रहा है आप वैसे ही बुनेंगे। देखिए फ्रेंड, अब हमारी बुनाई की नवी सिलाई है, इसमें जरा हमको बदल के बुनना है। एक फंदा सीधा एज स्टिच, एक फंदा उल्टा। अब ये तीन फंदे हैं, तीन फंदों का हम डिजाइन बनाएँगे। तीसरे फंदे को हम इसमें ड्रॉप करेंगे। ये डिजाइन हमेशा से ऐसे ही रहेगा। एक फंदा सीधा, एक फंदा लपेट के बनाएँगे, एक फंदा फिर सीधा। अब एक फंदा हम उल्टा बनाएँगे। अब ये हमारा सीधा फंदा आ गया है, इसको हम अभी तक इधर को ला रहे थे, इसको हम अभी तक इधर की साइड को कर रहे थे, अब हम इसको इधर की साइड को करेंगे। धागा पीछे करेंगे, इन फंदों को ट्विस्ट करेंगे। इसको हमने इधर ले जाना है, इधर की तरफ को ट्विस्ट करना है सीधा फंदा। तो हम पहले पीछे का फंदा लेंगे इस तरीके से, इसको ऐसे करेंगे, ये फंदा हम इसमें डालेंगे और उल्टा फंदा हम उल्टा ही बुनेंगे। देखिए इस तरीके से हम उल्टा फंदा बुनेंगे। देखिए फ्रेंड, एक फंदा हमारा एज स्टिच का, एक फंदा हमारा एज स्टिच का, इन तीन फंदों में हमने डिजाइन बनाया है। अब जो ये फंदा है इसका हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये जो सीधी सिलाई फंदा आ रहा है इसको हम इधर की तरफ को ट्विस्ट करेंगे। ये हमारी नवी सिलाई है, इसको हम इधर को ट्विस्ट करेंगे। तो हम पीछे से लेंगे ये फंदा, पीछे से लेके इसको इसमें डालेंगे। पहले हम उल्टा फंदा बुनेंगे। अब हम सीधा फंदा बुनेंगे इस तरीके से। अब ये जो सीधा फंदा आ रहा है इसको हम इधर की तरफ को, इसको हमने इधर की तरफ को ट्विस्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, इसको जैसे अभी तक करते आ रहे थे ये करेंगे और पहले इस सिलाई में पीछे का फंदा लेंगे। केवल एक ही फंदा हमको इधर को ट्विस्ट करना है इस सिलाई में, बाकी हम जैसे बना रहे थे वैसे ही बनाएंगे। इसको सबसे आगे डालेंगे और पहले हम इसको सीधे फंदे को बुनेंगे। इस तरीके से हमारे दो सीधे फंदे साथ आ जाएंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, इस उल्टे फंदे को हम उल्टा ही बुनेंगे। एक उल्टा फंदा हम और बुनेंगे, ये वाला।
ये फंदा भी हम उल्टा ही बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे। इन दो फंदों को भी हमको ट्विस्ट करना है। हम इसमें चढ़ाएँगे दोनों फंदे और इस फंद सिलाई से हम इसको बुनेंगे। इस फंदे को हम सबसे आगे डाल देंगे और इस फंदे को हम सीधा बुन देंगे इस तरीके से। फिर उल्टा फंदा हम उल्टा बुनेंगे। हम एक फंदा उल्टा और बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे। इस फंदे को भी हमने इधर की तरफ़ को लाना है, इधर को लाना है। तो हम इसको फिर से वैसे ही करेंगे, ट्विस्ट करेंगे। पहले फंदा हम सीधा आगे से बुनेंगे, उल्टा फंदा हम धागा अपनी तरफ़ करके उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा और बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे। इन दो को भी हम इसी तरीके से ट्विस्ट करेंगे। इसमें डालेंगे, पहले सीधा फंदा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, लास्ट का फंदा भी हम उल्टा ही बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदों का हम फिर डिजाइन बनाएँगे। इस फंदे को यहाँ से ड्रॉप करेंगे और पहले एक सीधा बुनेंगे, उसके ऊपर से धागा डालेंगे, फिर दूसरा फंदा सीधा। इस तरीके से तीन फंदों के हम तीन बना देंगे। लास्ट में पूरी सिलाई आपको ये दो स्टिच एज स्टिच छोड़ के ऐसे ही बुननी है। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इसको एक हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे एक सीधा। इस तरीके से हमारी बुनाई की नवी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब बुनाई की दसवीं सिलाई है, जो फंदा जैसा दिख रहा है वैसा ही बुनेंगे। फ्रेंड्स हमारी इलेवन रो स्टार्ट हो गई है। एज स्टिच हम सीधा बुनेंगे, दूसरी एज स्टिच हम उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक दो तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो। धागा पीछे करेंगे, अभी धागा ये करेंगे। देखिए ये दो सीधे फंदे हैं, एक और दो, और ये उल्टा है, इनको हम ट्विस्ट करेंगे। उल्टा फंदा हमको सबसे आगे लाना है यहाँ पे, और ये दो फंदे हमको पीछे ले जाने हैं, तो हम पीछे से लेंगे, इन दो फंदों को निकालेंगे, इसमें चढ़ा देंगे। इस फंदे को इसमें पहले हमने उल्टा बुनना है, उल्टा फंदा उल्टा ही बुनेंगे, सीधा फंदा सीधा। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक जो हमने ट्विस्ट किए थे, दो फंदे सीधे। अब ये जो लाइन है इसको हमने इधर को इधर को ट्विस्ट करना है, तो इसकी जगह इसको, इसको इस जगह इसको लाना है। इन फंदे को तो हमने इधर को ट्विस्ट करना था, लेकिन इस फंदे को हमने इधर करना है। तो हम इन दोनों को इसमें डालेंगे, इस फंदे को पीछे से लेंगे और इस फंदे को आगे ले लेंगे।
पहले हम सीधा फंदा बुनेंगे। इस तरीके से आपके तीन फंदे सीधे लगातार हो जाएँगे। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, उल्टा फंदा हम उल्टा बुनेंगे। एक फंदा हम और उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, इन दो फंदों को भी हमने वैसे ही ट्विस्ट करना है। हम इसको इसमें डालेंगे, पीछे से इसको लेंगे, इस फंदे को आगे डाल के पहले हम इस फंदे को सी, सीधा बुनेंगे। उल्टे फंदे को हम धागा अपनी तरफ़ करके उल्टा बुनेंगे। एक फंदा उल्टा हम और बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को भी हम वैसे ही ट्विस्ट करेंगे, इसमें डालेंगे, इसमें से इसमें डालेंगे, इसको सबसे आगे डाल करके हम पहले इस फंदे को बुनेंगे। उल्टे फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदा और उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, इन फंदों को भी हम एक फंदा, सॉरी, एक फंदा और उल्टा बुन करके हम इस फंदे को भी उल्टा ही बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, आपके पास यहाँ से यहाँ तक का ये दो फंदे छोड़ के ये ही अट्ठारह फंदे आपने पूरी सिलाई में रिपीट करने हैं। अब धागा पीछे करेंगे, इन तीन आपको पाँच फंदे बचेंगे, तीन फंदों में आप डिजाइन जो बनाया था उसमें तीन सीधे बुनेंगे। तीन, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा लास्ट का। बुनाई की हमारी बारहवीं सिलाई, जो फंदा जैसा दिख रहा है उसको वैसा ही बुनेंगे। फ्रेंड्स देखिए हमारा डिजाइन दिखने लग गया है थोड़ी थोड़ी। अब थर्टीन रो हमारी, एक फंदा एज स्टिच हम सीधा लेंगे, उल्टा फंदा हम उल्टा बुनेंगे। दो एज स्टिच है। अब धागा पीछे करेंगे, ये तीन फंदे हैं, इसमें हम डिजाइन बनाएँगे। ये तीसरा फंदा हम इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे और उसके बाद पहले हम एक फंदा बुनेंगे सीधा, दूसरा फंदा बनाएँगे और तीसरा फंदा बुनेंगे। इस तरीके से हमारी डिजाइन बनेगा। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। धागा पीछे करेंगे, ये तीन फंदे देखिए धागा, सॉरी धागा तीन फंदे उल्टे, उसके बाद ये एक दो तीन सीधे फंदे, ये उल्टा है, इसको हमने सबसे उल्टे को सबसे आगे लाना है पीछे की तरफ से। हम इसको ऐसे करेंगे, ये तीन फंदे निकाल के इसी में डालेंगे, इसको सबसे आगे डाल के हम उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। अब इस फंदे को हम, इसको तो हमने इधर को ट्विस्ट करा था, लेकिन इस फंदे को हम इधर को करेंगे, तो हम इसको इसमें लेंगे, पहले ये इस फंदे को डाल के सीधा बुनेंगे। सीधे फंदे को सीधा ही बुना जाएगा। इस तरीके से आपके चार फंदे लगातार सीधे हो जाएँगे। उल्टे फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदा और उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, इन दो फंदों को भी हम ट्विस्ट करेंगे। पहले इसमें डालेंगे, पीछे से इसको लेंगे, इस फंदे को इसके आगे डाल के हम सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा, जो उल्टा था, एक फंदा उल्टा और बुनेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, इन दो फंदों को भी हम इसी तरीके से ट्विस्ट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको ट्विस्ट करा, दो फंदे उल्टे हो गए। अब ये इन फंदों को हमने ट्विस्ट नहीं करना है, इन फंदों को हमने दो उल्टे बुनने हैं। इस तरीके से आपके एक दो तीन चार उल्टे हो जाएँगे। धागा पीछे करेंगे, इन तीन फंदों में हमने डिजाइन बनाना है, हम तीसरा फंदा इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे इस तरीके से, और इन तीन दो फंदों के हम तीन फंदे बनाएँगे। एक, एक, दूसरी जाली डालेंगे, तीसरा फंदा फिर बुनेंगे। ये तीन फंदों को छोड़ करके यहाँ ये दो फंदे छोड़ के यही अट्ठारह फंदे अपने पूरी सिलाई में रिपीट करने हैं। फिर ये तीन फंदों का डिजाइन बनाएँगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा एज स्टिच उल्टा, एक एज स्टिच सीधा। इस तरीके से हमारी बुनाई की तेरहवीं सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हमारी बुनाई की चौदहवीं सिलाई, जो फंदा जैसा है उसको वैसा ही बनाएँगे। Friends fifteen row right side, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे एज स्टिच, दूसरी एज स्टिच हम उल्टी बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, ये तीन फंदे हम सीधे बनाएँगे, एक दो तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक दो तीन चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार फंदे उल्टे। अब ये एक दो तीन चार सीधे हैं, एक उल्टा है, इसको हम ट्विस्ट करेंगे। इस उल्टे को हम सबसे आगे लाएँगे, हम पीछे से लाएँगे इसको, एक दो तीन चार, ये पांचवा फंदा हम इसमें लेंगे और इन चारों फंदों के आगे डाल देंगे, एक दो तीन चार। इसको हम इन सबके आगे से डाल देंगे और इसको हम पहले बुनेंगे उल्टा फंदा। धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे बुन दिए। अब ये जो एक फंदा है इसको भी हम ट्विस्ट करेंगे, लेकिन इधर को नहीं, इधर को करेंगे, इधर की साइड को करेंगे। तो हम इसको इन दोनों फंदों को इसमें डालेंगे, इस सिलाई से पुराना फंदा लेंगे पीछे का और इस फंदे को सबसे आगे करके हम सीधा बुन देंगे।
इस तरीके से हमारे पाँच फंदे सीधे हो जाएँगे। धागा इधर करेंगे और इस फंदे को उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार फंदे और उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। धागा पीछे करेंगे। इन तीन फंदों को हम देखिए, इस दो को छोड़ करके ये अट्ठारह फंदे ही आप पूरी सिलाई में रिपीट करेंगे। लास्ट में आपके पाँच फंदे बचेंगे, तीन फंदे सीधे। दो, तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा एज स्टिच, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। सोलहवीं सिलाई हमारी जो फंदा जैसा दिख रहा है, सिक्सटीन रो हमको वैसा ही बुनना है। फ्रेंड, हमारे सिक्सटीन रो कंप्लीट हो गई है। देखिए हमारा डिजाइन कंप्लीट होकर के आपके सामने आ गया है। अब आप इसी तरह से फ़र्स्ट रो से लेके सिक्सटीन रो तक आप कम सिक्सटी रो तक आप, आप अगर इसी तरह से रिपीट करते रहेंगे तो आपको सुंदर सा डिजाइन आ जाएगा। बार बार ये सिक्सटीन रो आपको अगर आप रिपीट करेंगे यहाँ से यहाँ तक का सिक्सटीन रो में आपको इतना सा ही डिजाइन दिखेगा। अगर यही सिक्सटीन रो आप बार बार रिपीट करेंगे तो आपको सुंदर सा ये डिजाइन बन करके आपके सामने आ जाएगा। ये देखिए सिक्सटीन रो तक यहाँ से यहाँ तक आया, फिर उसके बाद यहाँ तक आया। इसी तरह आप लगातार सिक्सटीन रो आप आगे आगे रिपीट करते रहेंगे ऊपर से, तो आपको सुंदर सा ब्यूटीफुल सा ये डिजाइन सा आपके सामने आएगा। लास्ट में आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। Okay, thank you, bye bye.